Hello everyone, welcome to eLearnam। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे section wise sorting of 15 year question for biochemistry। तो जो हमारी प्रीवियस वीडियो थी उसमें हमने जूलॉजी और बॉटनी के बारे में डिटेल में बात करी थी और आज हमें शुरू कर देना है biochemistry के बारे में। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं syllabus के बारे में। तो आप देखेंगे कि ये जो biochemistry का syllabus है इसमें टोटल सिक्स सेक्शंस होते हैं। सिक्स सेक्शन कौन कौन से हैं? Organisation of life, enzyme kinetics, regulation and inhibition, biochemical separation technique, cell structure and organelles, DNA replication, transcription and translation and immune system. तो इस तरीके से खाली सिक्स ही सेक्शन है और ये सेक्शन बहुत टफ नहीं है, इनमें बहुत ज़्यादा टॉपिक्स भी नहीं है, तो आप इजीली इनको प्रिपेयर कर सकते हैं। अ, लेकिन हमने यहाँ पे शॉर्टिंग करी है सेक्शन वाइज, तो उस शॉर्टिंग के अकॉर्डिंग ही आपको प्रिपेयर करना है। तो पहला क्वेश्चन क्या है कि हाउ टू प्रिपेयर, प्रिपेयर हमें कैसे करना है, वो करना है हमें स्मार्ट अप्रोच के साथ। तो सबसे पहले इसमें मैंने मेंशन करे हैं मोस्ट फ्रिक्वेंट टॉपिक, ठीक। तो मोस्ट फ्रिक्वेंट टॉपिक या मोस्ट फ्रिक्वेंट सेक्शन की कैटेगरी में मैंने यहाँ पे फोर सेक्शन को डिनोट करा है। एक्चुअली बहुत से कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो अभी भी कह रहे हैं कि आप टॉपिक वाइज शॉर्टिंग कर दीजिए, लेकिन टॉपिक वाइज शॉर्टिंग करने में बहुत बड़ा यही डिसएडवांटेज है बेटा कि पहली चीज़ तो ये है कि ये syllabus बहुत वास्ट नहीं है, इसमें केवल, अ, जैसे सिक्स ही सेक्शन है और आपको एक यूनिट की स्टडी करनी है, उसमें भी यदि हम आपको टॉपिक बता देंगे उसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये है कि आधे टॉपिक अगर बताते हैं, कुछ टॉपिक्स नहीं बताते और उन टॉपिक से यदि क्वेश्चन आ जाएंगे तो आप मिसगाइड हो सकते हैं। तो हम क्यों इस तरीके की किसी प्रॉब्लम को अपनी तरफ लें। तो हमें करना क्या है, अगर आप biochemistry चूज कर लेंगे तो उसमें सिक्स सेक्शन है और ये फोर सेक्शन जो है ये है मोस्ट फ्रिक्वेंट सेक्शन। तो इन सेक्शन को हमें सबसे पहले प्रिपेयर कर लेना है और अच्छे से प्रिपेयर करना है। इसमें जितने भी टॉपिक्स, हमें एक भी टॉपिक्स नहीं छोड़ना है, हमें सारे टॉपिक्स को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है। तो अब ये बिल्कुल कोई नहीं कहेगा कि टॉपिक आप इसमें भी बता दीजिए, क्योंकि syllabus बहुत छोटा सा है और आप इजीली इसको प्रिपेयर कर रहे हैं। और मैं हमेशा आपसे एक ही बात कहती हूँ, अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप एक बार हमें कमेंट बॉक्स में बता दें। अगर आप किसी टॉपिक को प्रिपेयर नहीं कर पा रहे हैं, आपको लग रहा है कि ये बहुत टफ है, तो एक बार आप हमें कमेंट बॉक्स में बता दें तो हम उसकी प्रिपरेशन करा देंगे। लेकिन आपको प्रिपेयर पूरे के पूरे टॉपिक्स करने हैं, जो जो सेक्शन मैं मेंशन करूँगी वो सारे टॉपिक्स आपको प्रिपेयर करने हैं, ठीक है। तो पहला आपका सेक्शन क्या है, वो है एंजाइम काइनेटिक्स। तो एंजाइम काइनेटिक्स जो है उसमें है vitamins, coenzyme, metabolic pathway and their regulation and photosynthesis. इससे कितने 62 क्वेश्चंस आए हैं अभी तक। फिर है सेकंड टॉपिक आपका बायोकेमिकल सेपरेशन टेक्निक, इससे 46 क्वेश्चन आए हैं। Organisation of life and biomolecule 38 question, cell biology and signal transduction, hormone and neurotransmitter 34 question.
तो ये जो आपके फोर सेक्शन है, ये सेक्शन आपको इजीली प्रिपेयर भी हो जाएंगे और सबसे पहले आपको अपने सेक्शन को प्रिपेयर करना है। फिर सेकंड मैंने यहाँ पे करा है मीडियम फ्रिक्वेंट सेक्शन। एक्चुअली मैंने लेस फ्रिक्वेंट सेक्शन की कैटेगरी यहाँ डिवाइड ही नहीं करी है। उसका रीज़न ये है कि आप किसी भी टॉपिक को लेस फ्रिक्वेंट टॉपिक में तब रख सकते हैं जब उसमें से एटलीस्ट टेन से कम क्वेश्चंस आए हों, लेकिन इसमें जितने भी सेक्शन है हमें इसमें फिफ्टी से ज़्यादा ही हर एक सेक्शन में क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो इसीलिए हमने उसको लेस फ्रिक्वेंट सेक्शन की कैटेगरी में नहीं रखा है। यहाँ पर केवल आपका मोस्ट फ्रिक्वेंट है और सेकंड जो है वो है आपका मीडियम फ्रिक्वेंट। तो मीडियम फ्रिक्वेंट टॉपिक सेक्शन में जो है टोटल टू सेक्शन है। पहला है आपका इम्यूनोलॉजी, जिससे अभी तक ट्वेंटी फोर क्वेश्चन आए हैं। सेकंड है मॉलिकुलर biology, रिकॉम्बिनेंट बायोटेक्नोलॉजी, इससे जो है वो सिक्सटीन क्वेश्चन आए हैं। तो इस तरीके से आपके टोटल सिक्सटी सेक्शंस थे। आपके फोर सेक्शन जो है वो मोस्ट फ्रिक्वेंट सेक्शन है एंड सेकंड जो है वो आपके मीडियम फ्रिक्वेंट सेक्शन है। तो आपको एक तरफ से अगर देखा जाए तो सारे के सारे ही प्रिपेयर करने हैं। अगर आप चाहें तो आपका ये वाला जो है molecular biology and recombinant DNA technology, इसको अगर आप स्किप करना चाहें तो स्किप कर सकते हैं, अदरवाइज आपको सारे के सारे प्रिपेयर करने हैं और अच्छे से प्रिपेयर करने हैं, ठीक है। अब ये तो हो गई आपकी सेल्फ स्टडी की बात। अगर आपको ऑनलाइन प्रिपरेशन करनी है तो आप जुड़ सकते हैं eLearnam के साथ। eLearnam आपको लेके आया है different type of batch regarding GATE biotechnology and GATE XL examination, जहां पर टोटल आपको सिक्स बैचेस मिलेंगे, DNA batch, RNA batch, protein first batch, enzyme first batch and enzyme second batch. इसका जो सब्सक्रिप्शन है वो मिड ऑफ अक्टूबर से शुरू हो जाएगा और ये जो पूरा कोर्स है ये GATE LIFESCIENCE और GATE BIOTECHNOLOGY एग्जामिनेशन के अकॉर्डिंग ही डिज़ाइन किया गया है। तो आप इसमें एनरोल्ड हो सकते हैं, आप इसका सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को अच्छे से कर सकते हैं। अब यदि आप इसका सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको मिलेंगे detail recorded lecture, PDF note, daily practice sheet, PYQ session, quiz session and twenty four into seven doubt clearing session. ये हमारा कुछ प्रीवियस ईयर रिजल्ट है और ये जो है प्रीवियस ईयर रिजल्ट एनालिसिस है ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री और आप देख सकते हैं ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में थ्री हंड्रेड प्लस कैंडिडेट ने eLearnam के प्लेटफॉर्म से क्वालिफाई करा है। तो आप इजीली इसका सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। अगर आप कॉन्टैक्ट की बात करें तो आप डायरेक्टली हमें इस नंबर पे फ़ोन कर सकते हैं। ये ऑफिशियल ईमेल आईडी है eLearnam dot web at the rate Gmail dot com और ये eLearnam की वेबसाइट है। तो आप इसमें डायरेक्टली जाके जो जो वहाँ पे इंफॉर्मेशन है आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। अब इसके अलावा और भी कोई क्वेश्चन है या क्वेरी है तो आप हमें डायरेक्टली कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। यदि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जो हमारा अपकमिंग वीडियो होगा उसमें हम GATE माइक्रोबायोलॉजी के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तब तक इन सारे सेक्शन को नोट डाउन कर लीजिए और अपनी प्रिपरेशन को करते रहिए। Thank you for listening.